Hello and welcome back to my YouTube channel, hope you're all doing well. तो देखो आज है डेट 25 जुलाई 2021 और आज जो है तो स्टेनोटाइपिस्ट का एग्ज़ाम जो है तो हमीरपुर बोर्ड के द्वारा कंडक्ट करवाया गया है। इस एग्ज़ाम की बात करें तो इस एग्ज़ाम का पोस्ट कोड है 870। ओके, तो देखो इस एग्ज़ाम को अभी हम यहाँ पर जो है तो 70 टू 80% कवर करेंगे। ओके, 70 टू 80%। सबसे पहले हम यहाँ पर इसका जीके का पोर्शन कवर करेंगे जिसमें हम मैक्सिमम 70 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम इसके साइंस के क्वेश्चंस, उसके बाद हिमाचल का सेक्शन, उसके बाद करंट अफेयर का सेक्शन, तो ये सारा का सारा सेक्शन हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो इसके बाद जो है, जो है तो हम पार्ट टू लेकर आएंगे जिसमें हम रीजनिंग और रीजनिंग और इंग्लिश और हिंदी का सेक्शन कवर करेंगे, यानी कि इस सेक्शन को हम जो है तो पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बाकी वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको इस एग्ज़ाम की पीडीएफ चाहिए तो आप हिम एग्ज़ाम डॉट कॉम करके इस साइट पर जा सकते हो, वहाँ पर जाकर के आप इस एग्ज़ाम की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे जीएस पोर्शन के साथ। क्वेश्चन नंबर हमारा 103 है। बाकी यहाँ पर अगर सीरीज़ की बात की जाए तो देखो यहाँ पर मेरी सीरीज़ है सीरीज़ सी, तो आप यहाँ पर अपने ऑप्शंस को, अपने क्वेश्चंस को मैच कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर हमारा 103 है। संपूर्ण देश को कितने नदी बेसिन में विभक्त किया गया है? तो ये गया है 24, option D correct. Next question, जनगणना 2011 के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो यह 382, option B correct. Next question, वर्तमान में भारत संघ राज्य क्षेत्रों की कुल संख्या देखो कितनी है? तो ये है 8। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मूल कर्तव्यों से संबंधित है? तो यह है आर्टिकल 51 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ कार्यपालिका में देखो क्या शामिल है? तो ये शामिल है ऑप्शन डी, यह सभी, यानी कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद, option D correct. Next question, question number हमारा 108 है। भारत का उपराष्ट्रपति बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु देखो कितनी होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए 35 वर्ष, option C correct. Next question, Lok Sabha को यह भी कहते हैं, तो देखो लोकसभा को हाउस ऑफ द पीपल कहते हैं, ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सिविल सर्विसेज बोर्ड का पदेन अध्यक्ष देखो कौन होता है? तो कौन होता है? ये होता है cabinet secretary, option C correct. Next question, सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित हुआ था? 2005 में हुआ था, ऑप्शन ए करेक्ट। नेक्स्ट, प्रशासनिक अधिकरण की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो देखो ये हुई थी 1985, option C correct. Next, I I I D E M निम्न में से किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? तो देखो ये किया गया था चुनाव आयोग यानी कि इलेक्शन कमीशन के द्वारा प्रारंभ, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। बाकी गाइज अगर आपको यही क्वेश्चन जो है तो बिल्कुल डीपली डिस्कस करने हैं तो आपको पता होगा कि मैं इन क्वेश्चंस को बिल्कुल डीपली डिस्कस करता हूं, बट यहाँ पर अभी आपको पता होगा क्वेश्चंस बहुत सारे हैं तो यहाँ पर हम इन क्वेश्चंस को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 114 की बात करें, नीली क्रांति किससे, किसकी वृद्धि से संबंधित है? तो ये है फिशरीज यानी कि मत्स्यिकी से संबंधित, option B correct. Next, Bharat का राष्ट्रीय अभिलेखागार किस स्थान में स्थित है? तो किस स्थान में है? तो यह है नई दिल्ली में, ऑप्शन डी करेक्ट। नेक्स्ट, विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जो है तो कहाँ पर स्थित है? यह है जनेवा में। जनेवा कहाँ पर? स्विट्जरलैंड। 116 का option A correct. Next, GPS का आपको फुल फॉर्म बतानी है तो जीपीएस की फुल फॉर्म हो जाएगी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। ऑप्शन यहाँ पर देखो बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्वेश्चन है, वायु सेना दिवस जो है तो प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 8 अक्टूबर को। नेक्स्ट, इग्नू की स्थापना देखो किस वर्ष में की गई थी? तो ये की गई थी 1985। नेक्स्ट, परिवर्णी शब्द ब्रिक का की कल्पना निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? तो देखो किसके द्वारा की गई थी, ये की गई थी गोल्डमैन सैचेस के द्वारा। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है हमारे पास the coir board is an. तो कॉयर बोर्ड क्या है? तो देखो कॉयर बोर्ड क्या है, तो यह है एक स्टैचुरी बॉडी यानी कि वैधानिक निकाय। Option C correct. Next question, next हमारे पास 122 क्वेश्चन है, कौन सा जो है तो धात्विक का खनिज है? तो ऑल ऑफ दिस. ऑप्शन यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चूना पत्थर जो है तो किस प्रकार की चट्टान है? तो चूना पत्थर किस प्रकार की चट्टान है? तो ये है सेडिमेंट्री रॉक यानी कि अवसादी चट्टान। Option B correct. Next, Bharat में उच्च न्यायालयों की कुल संख्या देखो कितनी है, तो कितनी संख्या है कुल? तो ये है 25। Option D correct. Next, Bharat का नवीनतम सीमा सुरक्षा बल कौन सा है? तो देखो कौन सा है, तो ये है एसएसबी यानी कि सशस्त्र सीमा बल। ऑप्शन यहाँ पर देखो डी करेक्ट हो जाएगा, 125 का ऑप्शन डी करेक्ट। नेक्स्ट, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना जो है तो किससे संबंधित है? तो ये है बीपीएल परिवारों से संबंधित। ऑप्शन ए करेक्ट। नेक्स्ट, किसके रेडियो क्लब द्वारा प्रथम रेडियो कार्यक्रम प्रसारित किया गया था? तो ये किया गया था option D Bombay. Option D यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीति आयोग का चेयरमैन देखो कौन होता है? तो नीति आयोग का चेयरमैन होता है प्रधानमंत्री। Option C correct. नेक्स्ट, कौन सा पूर्णतः सम समाकलित बहुउद्देशीय बंदरगाह है? तो कौन सा है? सो ये हो जाएगा मुंबई बंदरगाह, Mumbai port. Option D correct. Next question, प्रतिष्ठित प्रशिक्षकों के सम्मान से संबंधित अवार्ड देखो कौन सा है? तो ये है द्रोणाचार्य अवार्ड। ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है? तो कौन सा है? तो ये है भारत रत्न। 131 का ऑप्शन ए करेक्ट। नेक्स्ट, वरीयता के क्रम में देखो कौन सर्वोच्च होता है? तो सर्वोच्च होते हैं राष्ट्रपति। बट इसके बाद देखो यहाँ पर इस इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जो है तो राइट ऑप्शन होगा राज्यपाल। ऑप्शन देखो यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा। 133 की बात करें, निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी स्थल नहीं है? तो Mangalore. Option D correct. Next, Samaveda का उपवेद देख, देखो कौन सा है? तो यह गंधर्व वेद। Option A correct. Next, Kashi महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो देखो काशी महाजनपद की राजधानी कहाँ पर थी? तो ये थी वाराणसी में। ऑप्शन सी करेक्ट। नेक्स्ट, कौन सा जैन धर्म का संप्रदाय है? तो देखो जैन धर्म का संप्रदाय था, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा, ए और बी दोनों यानी कि दिगंबर और दिगंबर और श्वेतांबर। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट, अर्थशास्त्र देखो किसने लिखी थी? तो देखो अर्थशास्त्र लिखी थी कौटिल्य ने। कौटिल्य को ही जो है तो चाणक्य कहा जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, कौन महानतम मौर्य शासक था? तो ये था अशोक। नेक्स्ट, पाल वंश का संस्थापक कौन था? गोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ऐरावतेश्वर मंदिर जो है तो किस स्थान में स्थित है? तो देखो ऐरावतेश्वर मंदिर जो है तो दरसुराम में स्थित है। 140 का देखो ऑप्शन क्या हो जाएगा करेक्ट, 140 का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। और ये दरसुराम कहाँ पर स्थित है? तो ये है तमिलनाडु स्टेट में स्थित। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इब्न बतूता प्रसिद्ध यात्री जो है तो किस देश से संबंधित था? तो ये था मोरक्को से संबंधित, अफ्रीकी यात्री था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन कर्नाटक संगीत का महानतम संगीतकार था? तो देखो कौन था, तो ये था त्यागराज। 142 का देखो option A correct. Next question की बात करें, अंतिम मुगल शासक देखो कौन था? बहादुर शाह द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी के बाद सिंहासन पर कौन बैठा था? Sambhaji, option A correct. Next question, East India Company ने अपनी पहली फैक्ट्री किस स्थान पर स्थापित की थी? तो किस स्थान पर स्थापित की थी? ये की थी सूरत में, ऑप्शन ए करेक्ट। सूरत कहाँ पर पड़ता है? गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ब्रह्म समाज की स्थापना जो है तो किसने की थी? 1828 में जो है तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने की थी, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट, पांडव नृत्य किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? तो कहाँ का है? उत्तराखंड का, ऑप्शन ए करेक्ट। नेक्स्ट, हमारे सौरमंडल में सबसे तेज घूमने वाला ग्रह देखो कौन सा है? तो ये है बुध, 148 का ऑप्शन डी करेक्ट। 149 क्वेश्चन है, दोनों गोलार्ध में किस तिथि को समान दिन और रात होते हैं? तो ये ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ए तथा सी, 21 मार्च और 23 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एटलस पर्वतमाला निम्न में से किस क्षेत्र में स्थित है? तो यह है तो यह है उत्तर पश्चिमी अफ्रीका, ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। 150 का देखो क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सा पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित नहीं है? सो 151 का देखो क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, क्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, चिनूक स्थानीय पवन जो है तो किस क्षेत्र में बहती है? तो ये यूएसए और कनाडा में बहती है, ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस महासागर का नाम किसी देश के नाम पर रखा गया है? तो ये ऑप्शन डी करेक्ट होगा, ऑप्शन डी। अच्छा, ये किस किस महासागर का नाम जो है तो किसी देश के नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है हिंद महासागर, यानी कि इंडियन ओशियन इसको कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सी जो है तो ठंडी समुद्री धारा है? तो यह है लेब्राडोर करंट, लेब्राडोर की धारा, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा। 155 क्वेश्चन, रोम जो है तो किस नदी के किनारे स्थित है? टाइबर नदी के किनारे। नेक्स्ट, वृहद हिमालय को इससे भी जाना जाता है Himadri, option A correct. Next, कितने भारतीय राज्य जो है तो नेपाल सीमा पर स्थित हैं? तो यह है 5। 157 का देखो राइट ऑप्शन होगा option B correct. Next question की बात करें, क्वेश्चन नंबर 158, बैरन द्वीप जो है तो क्या है? एक सक्रिय है या फिर प्रसुप्त या फिर विलुप्त? सो 158 का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। जो बैरन द्वीप है यह एक एक्टिव वॉल्केनो है, option A correct. Next, Doddabetta जो है तो किस भारतीय राज्य की उच्चतम पर्वत चोटी है? तमिलनाडु की है, ऑप्शन यहाँ पर डी देखो करेक्ट हो जाएगा। 160 की बात करें, कौन सा विश्व में सबसे बड़ा नदीय द्वीप है? तो यह है Majuli, option D correct. Majuli कहाँ पर पड़ता है? तो ये पड़ता है इंडिया में। और इंडिया के किस स्टेट में पड़ता है? तो असम स्टेट में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंदिरा गांधी नहर परियोजना जो है तो किन नदियों पर निर्मित है? तो ये है सतलुज, ब्यास और Ravi, option A correct. Next, कौन सी जो है तो रेशा फसल है? तो कपास, जूट, सन, ये सारी की सारी जो है तो रेशा फसलें हैं, यानी कि all of these, option D correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कौन सा एक अधात्विक खनिज है? तो देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन मुझे नहीं आता है, आप यहाँ पर नीचे कमेंट कर सकते हो, आप यहाँ पर ऑप्शंस देख सकते हो, तो इस ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आप नीचे कमेंट कर सकते हो कि कौन सा जो है तो एक अधात्विक खनिज है। 164 क्वेश्चन, डिगबोई तेल शोधन शाला किस भारतीय राज्य में है? असम स्टेट में है, option D correct. Next question की बात करें, सो क्वेश्चन नंबर हमारा 165 है, पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय किस स्थान पर है? तो यह है मुंबई, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। 166 कौन सा बंदरगाह गेटवे ऑफ कर्नाटक भी कहलाता है? सो देखो 166 का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, न्यू मंगलुरु बंदरगाह, new Mangaluru port, option C correct होगा। 167 झरिया जो है तो किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो कोल माइंस यानी कि कोयला खदान के लिए। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची नगर पालिकाओं से संबंधित है? सो देखो 168 का राइट ऑप्शन होगा option D, none of these. तो देखो ये जो भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची है जो नगर पालिकाओं से संबंधित है, तो वो है ट्वेल्थ शेड्यूल, ट्वेल्थ शेड्यूल, ये आपको नोट रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 169, निम्न में से किस भारतीय राज्य की स्थापना वर्ष 2000 में हुई थी? तो छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड, इन सभी की जो है तो स्थापना 2000 में हुई थी, all of these, option D correct होगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुने गए थे? तो ये नीलम संजीवन रेड्डी, ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बाकी गाइज मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि अगर आपको इस एग्जाम की पीडीएफ चाहिए तो आप हिम एग्जाम डॉट कॉम करके इस साइट पर विजिट कर सकते हो, वहाँ पर जाकर के आप इस एग्जाम की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। बाकी गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो देखो जरूर से वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। क्वेश्चन नंबर वन की बात करें, लोकसभा के प्रथम डिप्टी स्पीकर कौन थे? तो देखो कौन थे, सो वन का राइट ऑप्शन होगा option B, M A Ayyangar, option B correct. Question number two, सार्वजनिक खजाने का संरक्षक कौन होता है? तो ये होता है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, यानी कि भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। सेकंड का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन मृदा में नाइट्रोजन स्थिरीकरण को प्रेरित करता है? तो कौन करता है? तो ये करता है ऑप्शन बी, जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया। बाकी गाइस देखो ये जो है तो यहाँ पर साइंस का जो है तो सेक्शन चल पड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, प्याज है एक रूपांतरित, तो ये है स्टीम यानी कि तना। फोर का देखो ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो, क्वारंटाइन रेगुलेशन किससे संबंधित है? तो फिफ्थ का राइट ऑप्शन हो जाएगा option B, prevention of entry of diseased organism, यानी कि रोगी जीवों के प्रवेश को रोकना, ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा।
सॉरी देखो यहाँ पर ये जो रोगी जीव बताया गया है, रोगी जीव की जगह देखो रोगी पौधे यहाँ पर होना चाहिए था, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर देखो होना चाहिए था कि रोगी रोगी पौधों के प्रवेश को रोकना, बट देखो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन इसके अकॉर्डिंग नहीं है, तो देखो यहाँ का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन देखो यहाँ पर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बाकी देखो ऑफिशियल आंसर की जब आएगी तो मैं आपको इसका राइट ऑप्शन नीचे कमेंट कर दूंगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, कौन सा प्रदूषण कारित नहीं करता है? तो कौन सा नहीं करता है? सौर ऊर्जा का प्रयोग, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर सेवन, पक्षियों को उड़ने से रोकने की प्रक्रिया देखो क्या कहलाती है? तो क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है ब्रेलिंग, option A correct. Next, मूल इकाइयाँ क्या है जिससे मानव अतिरिक्त अंग निर्मित किए जा सकते हैं? सो इसका राइट ऑप्शन होगा option B stem cells, option B यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। Question number nine, which vitamin is produced in human body by exposing it to early morning sun rays? So nine का ऑप्शन डी करेक्ट होगा, vitamin D. Next question, milk converts into curd with the help of which enzyme? So देखो टेन का राइट ऑप्शन होगा option A rennin, option A correct. Question number eleven, in humans the sound of the sound is produced by the, so eleven का देखो राइट ऑप्शन हो जाएगा option B larynx, option B correct. Question number twelve की बात करें, which organ of the body never rest? So ये हो जाएगा हार्ट, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें, heat stored in water vapour is, so thirteen का देखो राइट ऑप्शन हो जाएगा option B, option B latent heat यानी कि गुप्त उष्मा। Next, waves that are required for long distant distance wireless communication are, so fourteen का देखो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा, रेडियो वेव्स, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें, वर्षा वाले दिन पानी पर छोटी तैलीय परत चमकीले रंग दिखाई देते हैं, तो इसका कारण क्या है? तो, तो देखो फिफ्टीन का राइट ऑप्शन होगा option C interference, option C यहाँ पर करेक्ट होगा। Question number sixteen, which acid is used in the lead storage battery? So देखो सिक्सटीन का राइट ऑप्शन होगा option D sulphuric acid. Next, which metal forms amalgam with other metals? So देखो सेवनटीन का राइट ऑप्शन होगा option C mercury, option C correct. Eighteen question की बात करें, first deputy chief commissioner of Himachal was, तो देखो यहाँ से हमारा हिमाचल का सेक्शन जो है तो चल पड़ा है। तो हिमाचल के प्रथम मुख्य आयुक्त देखो उपायुक्त यहाँ पर सॉरी पूछा गया है, आयुक्त नहीं पूछा गया है, यहाँ पर पूछा गया है उपायुक्त। तो देखो हिमाचल के प्रथम अगर मुख्य आयुक्त पूछे लिए पूछे पूछे जाते तो ये होते एनसी मेहता, बट यहाँ पर पूछे गए हैं प्रथम मुख्य उपायुक्त, तो उपायुक्त थे ईपी पेंड्रल मून, ऑप्शन यहाँ पर बी देखो करेक्ट हो जाएगा। एटीन का ऑप्शन बी यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। नाइनटीन क्वेश्चन, Himachal Pradesh का सबसे बड़ा जिला जनसंख्या अनुसार है कांगड़ा। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल का सबसे कम साक्षरता वाला साक्षरता दर वाला जिला है चंबा। नेक्स्ट, दुग्गी जोत भरमौर को जोड़ता है लाहौल से, option A correct. Next, Shrikhand पर्वत चोटी हिमाचल के किस जिले में स्थित है? तो यह कुल्लू जिले में, ऑप्शन बी करेक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बंदर घाटी हिमाचल के किस जिले में स्थित है? चंबा में स्थित है। नेक्स्ट, मियार हिमनद हिमाचल के किस जिले में स्थित है? तो तो देखो मियार हिमनद कहाँ पर स्थित है? तो यह है लाहौल स्पीति में, option D correct. Next, Irawati Himachal की किस नदी का संस्कृत नाम है? तो ये है ऑप्शन बी करेक्ट, रावी नदी का। 25 का देखो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट देखो, सुखसार झील हिमाचल के किस जिले में स्थित है? तो देखो मंडी में है। देखो मंडी की बहुत सारी झीलें मैं आप, आपको जो है तो अक्सर बताता रह, रहता हूँ, जैसे रिवालसर हो गई, पराशर हो गई, कुंतभयोग हो गई, कुमारवाह हो गई, फिर सुखसार झील हो गई। तो ये सारी की सारी मंडी जिले की हैं। ओके, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट होगा। 27 धामी प्रांत की देखो स्थापना किसने की थी? तो ये गोविंद पाल ने की थी। 27 का ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा। 28 क्वेश्चन, नाहन की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? 1621, 1621 में। 28 का option A correct. 29 question, निम्न में से किसे लोकप्रिय रूप से छत्रपति के रूप में भी जाना जाता है? राजा केहरी सिंह को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। यह जो है तो शिमला के राजा थे। ओके, थर्टी क्वेश्चन, पंचवक्त्र मंदिर हिमाचल के किस स्थान पर स्थित है? मंडी जिले में यह स्थित है। थर्टी का देखो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी वन क्वेश्चन की बात करें, किस मुगल शासक ने कांगड़ा जी किले के अंदर मस्जिद का निर्माण करवाया था? जहांगीर ने करवाया था, 1620 में करवाया था। नेक्स्ट, लॉर्ड मेयो ने किस वर्ष में शिमला की यात्रा की थी? तो देखो हमीरपुर बोर्ड के जितने भी एग्जाम्स आ रहे हैं तो उनमें ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है। तो लॉर्ड मेयो ने किस वर्ष में शिमला की यात्रा की थी? तो थर्टी टू का देखो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट, कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर है का नाम जो है तो किस व्यक्ति के नाम पर रखा गया है? चौधरी श्रवण कुमार के नाम पर। ऑप्शन ए यहाँ पर देखो करेक्ट होगा। नेक्स्ट, डहर जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी इकाई देखो कौन सी है? अच्छा, डहर कहाँ पर पड़ता है? तो डहर पड़ता है मंडी स्टेट में। ओके, मंडी डिस्ट्रिक्ट में। तो डहर जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी है BBMB, Bhakra Beas management board. Option यहाँ पर सी करेक्ट होगा। थर्टी फाइव क्वेश्चन, Himachal Pradesh में Nangal Una Chiradu broad gauge railway line की कुल लंबाई देखो कितनी है। अब देखो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आप नीचे कमेंट करोगे, क्योंकि Himachal Pradesh में जो Nangal Una Chiradu broad gauge railway line है उसकी देखो लंबाई है 26 किलोमीटर। कितनी है? 26 किलोमीटर। अब देखो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखो यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, बट इनके अकॉर्डिंग भी यह मैच नहीं हो रहा है। तो आप नीचे कमेंट करके बताओ कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या होगा। ओके, नेक्स्ट देखो थर्टी सिक्स क्वेश्चन, राजकुमारी अमृत कौर हिमाचल के निम्न में से किस स्थान पर रहती थी? तो मनोर विले में रहती थी। Option A correct. Next, Himachal Pradesh का कौन सा स्थान लोकप्रिय रूप से एशिया का आड़ू कटोरा कहा जाता है? राजगढ़ को कहा जाता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। राजगढ़ कहाँ पर पड़ता है? सिरमौर में पड़ता है। नेक्स्ट, किसे हिमालय का अजंता भी कहा जाता है? तो ताबो को। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ताबो कहाँ पर पड़ता है? लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट, High altitude training centre Himachal के किस स्थान पर स्थित है? अब देखो इस क्वेश्चन का भी मैं आपको बता देता हूँ। तो high altitude training centre Himachal Pradesh में जो है तो शिमला में स्थित है, शिमला के शिलारू में स्थित है। कहाँ पर? शिलारू में स्थित है। अब देखो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग शिलारू कहीं भी नहीं है, शिलारू कहीं भी नहीं है। तो इस क्वेश्चन का भी राइट ऑप्शन आप नीचे कमेंट करके बताओ। बाकी जब ऑफिशियल आंसर की आएगी तो मैं आपको नीचे यहाँ पर इसका राइट ऑप्शन नीचे कमेंट कर दूंगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्टी है। लामन Himachal Pradesh की किस घाटी का प्रेम गीत है? तो देखो फोर्टी का राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, कुल्लू, कुल्लू का। नेक्स्ट, हिमाचल परिचय पुस्तक किसने लिखी है? राहुल सांकृत्यायन ने, option D correct. Next, Dalson Himachal Pradesh के किस जिले के लोगों का लोक नृत्य है? किन्नौर के लोगों का है। फोर्टी टू का देखो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट होगा। फोर्टी थ्री क्वेश्चन की बात करें, केंद्र सरकार ने हाँ देखो यहाँ पर जो है तो करंट अफेयर का सेक्शन यहाँ पर चल पड़ा है। तो देखो करंट अफेयर कितनी इंपॉर्टेंट है आप यहाँ पर देख सकते हो, और किस तरह की करंट अफेयर आपके एग्जाम में पूछी जा रही है तो यहाँ पर भी आप इनको देख सकते हो। आगे आपके ट्रैफिक इंस्पेक्टर का भी एग्जाम आने वाला है, तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये जो करंट अफेयर का सेक्शन है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो देखो करंट अफेयर कैसी पूछी जा रही है। फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस प्रसिद्ध मंदिर को पूर्णतः सौर चालित करने के लिए योजना की घोषणा की है? तो ये की है कोणार्क सूर्य मंदिर ओडिशा को। ऑप्शन यहाँ पर देखो बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो फोर्टी फोर क्वेश्चन, किस तकनीकी कंपनी ने हाल ही में यूएस रक्षा विभाग के साथ प्रतिष्ठित क्लाउड प्रोजेक्ट जीता? सो फोर्टी फोर का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, गूगल ने जीता, option C correct. Next question, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट काउंसिल क्रिकेट समिति के अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने हाल ही में बॉल को चमकाने के लिए लार के प्रयोग पर रोक लगाने की सिफारिश की है? तो ये थे अनिल कुंबले। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी फाइव का देखो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। फोर्टी सिक्स, किस भारतीय राज्य ने हाल ही में प्रवासी मजदूरों की सहायता के लिए चरण पादुका अभियान जो है तो प्रारंभ किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। ऑप्शन यहाँ पर ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र द्वारा शांति के साथ रहना अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया है। सो फोर्टी सेवन का देखो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, सोलह मई को, option B correct. Forty eight question की बात करें, किस भारतीय राज्य के मुख्यमंत्री को हाल ही में राज्य विधान परिषद के लिए निर्विरोध चुना गया है? सो देखो आपको पता होगा करंट अफेयर में यह बहुत ज़्यादा चला था, उत्तराखंड के सीएम को। ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी नाइन क्वेश्चन, पद्म भूषण विजेता और बांग्लादेश के वयोवृद्ध प्रोफेसर जिनका हाल ही में निधन हुआ उनका नाम देखो क्या था? तो उनका नाम था अन, अनीस उजमान। ऑप्शन यहाँ पर देखो सी करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी नाइन का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की बात करें, किस वैश्विक संगठन ने हाल ही में भारत के कोविड नाइन्टीन सामाजिक संरक्षण प्रतिक्रिया कार्यक्रम को गति देने के लिए एक बिलियन यूएसडी की मंजूरी दी थी, दी है? तो ये दी है वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक ने। फिफ्टी का देखो राइट ऑप्शन होगा option A correct. Fifty one question, सचेत क्या है जो हाल ही में भारतीय तट रक्षा द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो यह जो है तो एक जहाज है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा फिफ्टी टू है। गोल यानी कि going online as a leaders is a recent initiative launched by which union ministry of India. तो ये जो है तो लॉन्च किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स यानी कि जनजातीय मामलों के मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन बी देखो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज देखो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। यहाँ पर हमने science, Himachal Pradesh, current affairs और पूरा का पूरा जीएस पोर्शन यानी कि इंडियन हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, ये सारा का सारा जो है तो सेक्शन कवर कर लिया है। तो अब हमारा सेक्शन बचता है रीजनिंग, इंग्लिश और हिंदी का सेक्शन। तो इसको हम पार्ट टू में लेकर आएंगे। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को देखो जरूर से Subscribe कर लो। तो गाइज़ ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करें, share करें, चैनल को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं अब अगली वीडियो में। Till then take care.